जय हिंद मेरे प्यारे साथियों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने channel day to day learning पर। साथियों आज हम लोग करेंगे SSC GD का हिंदी question paper. तो चलिए साथियों स्टार्ट करते हैं आज का टॉप हिंदी क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, डैश समाज का दर्पण है, रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। यानी ऑप्शन जो है आलोचक, गणित, निवेदक या साहित्य। तो साथियों यहाँ पर होना चाहिए कि साहित्य समाज का दर्पण है। चलिए साथियों अगला क्वेश्चन है, दिए गए वाक्य के किस भाग में त्रुटि है। ऑप्शन है आज हम बाजार चलेंगे, यानी किस भाग में त्रुटि है। तो साथियों यहाँ पर ऑप्शन होगा सी राइट आंसर होगा, क्योंकि बाजार इस प्रकार से ना लिखकर इस प्रकार से लिखा जाता है, यानी बाजार होता है। चलिए साथियों अगला क्वेश्चन देखते हैं, बखिया उधेड़ना मुहावरे का सही अर्थ है। ऑप्शन है अत्यधिक क्रोध करना होना, भेद खोलना, कठिन कार्य करना या प्रशंसा करना। तो साथियों इसमें राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी भेद खोलना। रिक्त स्थान की पूर्ति करना है। थिएटर में कौन सा डैश खेला जा रहा है, या ऑप्शन है नाटक, सिनेमा, पिक्चर या खेल। तो साथियों थिएटर में कौन सा नाटक खेला जा रहा है। हमें भारतीय होने पर डैश है, यानी हमें भारतीय होने पर गर्व है। मुझे अपने पर आत्मविश्वास है, यानी जो रेखांकित खंड है इसके स्थान पर हम लोग क्या रख सकते हैं। तो साथियों यहाँ पर जो होगा मुझे अपने पर विश्वास है। ऐसा तो अगला क्वेश्चन देखते हैं, आंखें चुराने का मुहावरे का अर्थ होता है। आंखें चुराना मुहावरे का अर्थ होता है। ऑप्शन में दिया है नाराज होना, विमुख होना, अनदेखा करना या प्यार होना। तो साथियों यहाँ पर जो राइट आंसर होगा अनदेखा, यहाँ पर राइट आंसर होगा जो करना, यानी अनदेखा करना। चलिए साथियों अगला क्वेश्चन है, उन्हें तत्कालिक आदेश से निलंबित कर दिए गया, यानी देखिए साथियों किसमें त्रुटि है। तो साथियों यहाँ पर जो होगा दिया गया होना चाहिए, आदेश से निलंबित कर दिया गया, तो यानी ये इस ऑप्शन जो होगा इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन टू, यानी ऑप्शन टू होगा। चलिए साथियों अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है साथियों, अगला क्वेश्चन है यद्यपि उसके पास, मतलब कहने के मतलब कि यहाँ से यहाँ तक अगर गलती है तो ये ऑप्शन नंबर एक गलती होगा। उतना धन है तथापि अगर यहाँ गलती है इस इस ऑप्शन में तो गलती नंबर मतलब आंसर जो होगा दो नंबर होगा। वह स्वस्थ नहीं है, कोई त्रुटि नहीं है। मतलब क्वेश्चन क्या कह रहा है कि यद्यपि उसके पास उतना धन है तथापि वह स्वस्थ नहीं है। तो साथियों यहाँ पर जब जो होगा उतना के जगह पर इतना होगा, इतना धन है इतना, यानी ऑप्शन नंबर दो गलती गलत है, यानी यथ यपि उसके पास इतना धन है तथापि वह स्वस्थ नहीं है। ऐसा तो अगला क्वेश्चन है, विलोम चुनना है, उर्वर का विलोम चुनना है। तो साथ ही उर्वर का विलोम होता है ऊसर, यानी option number B right answer होगा। महापुरुषों के उपदेश का अपने जीवन में सम्मान करो, यानी सम्मान करो को हम लोग प्रस्तावित करके और कौन सा शब्द लिख सकते हैं यहाँ पर। तो साथियों महापुरुषों के उपदेश का अपने जीवन में पालन करो, प्रयोग करो, निषेध करो या किसी बदलाव की आवश्यकता नहीं है। तो साथियों महापुरुषों के उपदेशों का अपने जीवन में प्रयोग करो। ऐसा तो अगला क्वेश्चन है, उल्लास किसका पर्यायवाची है? ऑप्शन है भय, क्रोध, साहस, आनंद। तो साथियों उल्लास जो है आनंद का पर्यायवाची है। सही वर्तनी वाले शब्द का चयन करना है, यानी रूढ़िवादी किस प्रकार से लिखा जाता है। तो साथियों यहाँ पर जो राइट आंसर होगा option number D right answer होगा। चलिए साथियों अगला क्वेश्चन है, जिसमें चेतना न हो वाक्यांश के लिए एक शब्द होगा। ऑप्शन है अचेतन, ची चिरंतन या मूर्ख या चेतन। तो साथियों जिसमें चेतना न हो उसे का क्या, क्या कहते हैं, उसे हम लोग अचेतन कहते हैं। ऐसा तो अगला क्वेश्चन है, दिए गए वाक्यांश के लिए एक शब्द बताना है। वाक्यांश क्या है, जिस स्त्री को कोई संतान न हो सके उसे हम लोग क्या कहते हैं, मतलब एक शब्द में उसको क्या कहते हैं। तो इसका जो राइट आंसर होगा बांध है, बांध्या, यानी option number B right answer होगा। चिरकाल तक जीवित रहने वालों को हम लोग एक शब्द में क्या कहते हैं? ऑप्शन है चिरंजीवी, परजीवी, चिरंतन या परोपकारी। तो साथियों इसमें जो राइट आंसर होगा चिरंजीवी राइट आंसर होगा। बुद्धिमान व्यक्ति की प्रखर बुद्धि हर कार्य में परिलक्षित होती है, किस भाग में त्रुटि है आपको बताना है। तो साथियों यहाँ पर जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कोई त्रुटि नहीं है। भ्रमण, भ्रमण का क्या बताना है साथियों, भ्रमण का समानार्थी शब्द बताना है। तो भ्रमण का जो साथियों ऑप्शन जो इसका इसमें जो समानार्थी शब्द है भौरा होता है, यानी ऑप्शन नंबर सी होगा। निर्थक का विलोम चुनना है, निर्थक का विलोम चुनना है। ऑप्शन है सफल, रक्षक, सार्थक या समर्थक। तो साथियों इसमें जो राइट आंसर होगा यानी निर्थक का विलोम होता है सार्थक। चलिए साथियों अगला क्वेश्चन देखते हैं, सही वर्तनी वाले शब्द का चयन करना है, यानी परिश्रमिक किस प्रकार से लिखा जाना है इसमें आपको चयन करना है। तो साथ ही इसमें जो राइट आंसर होगा बी राइट आंसर होगा। आइए साथियों अगला क्वेश्चन है, नारी का पर्यायवाची होगा। पर्यायवाची, नारी का पर्यायवाची क्या होता है? ऑप्शन है सरिता, वनिता, सविता या कनन। तो साथियों नारी का पर्यायवाची जो होता है वनिता होता है। चलिए साथियों अगला क्वेश्चन देखते हैं, आ आविर्भाव आविर्भाव का विलोम होगा। ऑप्शन है तिरोभाव, विरक्ति, अंत, अधोगति। तो साथियों इसमें जो राइट आंसर होगा विरोभाव, यानी option number A right answer होगा। चलिए साथियों अगला क्वेश्चन है, कृष्ण ने गोपियों की मटकी डैश दी, यानी ऑप्शन होगा तोड़ दी, ममोड़ दी, फोड़ दी या जोड़ दी। तो साथियों यहाँ पर जो होगा कृष्ण ने गोपियों की मटकी फोड़ दी, यानी option number C right answer होगा। यह तो डैश चिंतन का विषय है, रिक्त स्थान के लिए सर्वाधिक उपयुक्त शब्द का चयन करना है। यह तो गुर, गुढ़, गुड़ या गुढ़। तो यह तो साथियों यह तो गुढ़, यानी ऑप्शन नंबर इसमें जो राइट आंसर होगा डी नंबर गुढ़ का चिंतक, यह तो गूढ़ चिंतक का विषय है। ऐसा तो जो लोग समय का ख्याल नहीं रखते उनकी डैश की जाती है, यानी समय का पालन नहीं जो करता है उसको हम लोग क्या कहते हैं, शिकायत, तारीफ या निंदा या प्रशंसा। तो साथियों यहाँ पर निंदा होगा राइट आंसर। चलिए साथियों अगला क्वेश्चन है, संध्या होते ही पक्षी अपने डैश को लौट आते हैं, घर, नीर, नीर या वीवर। तो साथियों यहाँ पर राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी नीर को लौट जाते हैं। जिसकी ईप्सा या इच्छा की गई हो वाक्यांश के लिए एक शब्द होगा। तो साथियों इसमें जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ऑप्शन नंबर जो होगा ए, यानी ईप्सित, यानी option number A right answer होगा। चलिए साथियों अगला क्वेश्चन है, पैर से लेकर सिर तक को एक शब्द में क्या क्या कह सकते हैं, आपद, अनंत, अद्वितीय या आपाद मस्तक। तो साथियों यहाँ पर राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। थिएटर में एक अभिनेता का काम अच्छा था, साथियों किस भाग में त्रुटि है आपको चयन करना है। थिएटर थिएटर में एक अभिनेता का काम अच्छा था या कोई त्रुटि नहीं है। तो साथियों यहाँ पर जो राइट आंसर होगा अभिनेता, एक अभिनेता, क्योंकि साथियों यहाँ पर अभिनेता में त्रुटि है, क्योंकि अभिनेता जो है हारसिन से लिखा जाता है। चलिए साथियों अगला क्वेश्चन देखते हैं, उसने अपनी सामर्थ्य के अनुरूप सब कुछ किया, यानी किस में त्रुटि है आपको चयन करना है। तो साथियों यहाँ पर जो होगा राइट आंसर जो होगा ऑप्शन नंबर सामर्थ्य के अनुरूप, यानी option number B right answer होगा। चलिए साथियों अगला क्वेश्चन है, जैसे जैसे आमदनी बढ़ती जाती है वैसे वैसे महंगाई लुढ़कती जाती है। साथियों इस यह जो है इस यहाँ पर जो अंडरलाइन है उसके लिए हम लोग कौन सा मतलब यहाँ पर कौन सा ऑप्शन आ सकता है, महंगाई बढ़ती जाती है, महंगाई खड़ी होती जाती है, महंगाई रेंगती जाती है या महंगाई गिरती जाती है। साथियों जो यहाँ पर जो राइट आंसर होगा महंगाई बढ़ती जाती है, जैसे जैसे आमदनी बढ़ती जाती है वैसे वैसे महंगाई बढ़ती जाती है।
एक सेठ ने गांव के बाहर तालाब खुदवाया। यहाँ पर जो त्रुटि है, एक सेठ ने गांव के बाहर तालाब खुदवाया या कोई त्रुटि नहीं है। तो साथियों यहाँ पर राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, क्योंकि तालाब इस तरह से लिखा जाता है, तालाब होता है। ठीक, चलिए साथियों देखते हैं अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी बर्तनी सही है? तो साथियों चार दीवारी बर्तनी कौन सा सही है? तो होता है जो चाहर दीवारी होता है। चलिए साथियों अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, खाक छानना मुहावरे का आशय है। ऑप्शन है किसी चीज़ की तलाश में बहुत हैरान होना, बेकार काम करना, उक्त सभी, असंभव प्रयास करना। तो साथियों खाक छानना का मतलब होता है किसी चीज़ की तलाश में बहुत हैरान होना। तो साथियों आशा करता हूँ आप सभी को वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। यदि आप सभी को पसंद आया है तो ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। तो साथियों फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।